बता दें, कांग्रेस पार्टी की राष्ट्रीय महासचिव priyanka_gandhi_vadra ने बीते दिन मंगलवार को कहा कि भारत जोड़ो यात्रा के माध्यम से जनता महंगाई, बेरोजगारी समेत अन्य मुद्दों पर एकजुट होगी। priyanka_gandhi ने एक वीडियो में कहा कि हम एक सकारात्मक राजनीति शुरू कर रहे हैं। हम आपसे सुनना चाहते हैं कि हम आपकी समस्याओं का समाधान करना चाहते हैं। हम अपने प्यारे देश को एकजुट करना चाहते हैं। आइए भारत को एक साथ लाएं। उन्होंने कहा कि आज की राजनीति ने लोगों और उनके मुद्दों से आंखें मूंद ली है। वहीं कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव ने कहा कि राजनीतिक चर्चा आज देश के लोगों पर ध्यान केंद्रित नहीं कर रही है। इसने पूरी तरह से एक अलग मोड़ ले लिया है। आज की राजनीति ने लोगों और उनके मुद्दों पर आंखें मूंद ली है। इस यात्रा के माध्यम से हम आम आदमी की समस्याओं और चिंताओं को सामने लाना चाहते हैं। कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता ने लोगों से यात्रा में शामिल होने का आग्रह करते हुए कहा कि लोगों को देश को समृद्ध बनाने के लिए एकजुट होना चाहिए। जानकारी के लिए बता दें, कांग्रेस पार्टी आज बुधवार को कन्याकुमारी से कश्मीर तक भारत जोड़ो यात्रा शुरू करने की तैयारी में है। मार्च 150 दिनों तक चलने की उम्मीद है और यह लगभग 3500 किलोमीटर की दूरी तय करेगा। यात्रा मुख्य रूप से हिमाचल प्रदेश सहित 12 राज्यों से होकर आगे बढ़ेगी, जहां इस साल के अंत में विधानसभा चुनाव होने हैं। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी एआईसीसी के राष्ट्रीय प्रवक्ता मोहन प्रकाश ने कहा, केंद्र सरकार की जनविरोधी नीतियों के कारण देश गंभीर चुनौतियों से गुजर रहा है। देश को इन चुनौतियों से उबारने और देश के युवाओं को बचाने के लिए कांग्रेस भारत जोड़ो यात्रा शुरू करने जा रही है, जिसमें सभी व्यक्ति को जोड़ने का प्रयास किया जा रहा है। वहीं प्रकाश ने कहा कि सरकार महंगाई को रोकने के बजाय इसे बढ़ा रही है और केंद्र सरकार इसके खिलाफ आवाज उठाने वालों के लोकतांत्रिक अधिकारों को कुचलने की कोशिश कर रही है। कांग्रेस महंगाई और बेरोजगारी को लेकर सरकार पर हमला करती रही है। कांग्रेस का कहना है कि ये आम लोगों के मुद्दे हैं और इस पर सभी मंचों पर चर्चा होनी चाहिए। यात्रा में मार्च, रैलियां और जनसभाएं शामिल होंगी, जिसमें soniya_gandhi और priyanka_gandhi_vadra सहित कांग्रेस के वरिष्ठ नेता शामिल होंगे।